गरतंत दिवस और सोतंता दिवस के आउसर पर उत्तर प्रदेश पुलिस में अदम साहस एवं उचकोट की विर्ता प्रदस्द करने के लिए विर्ता के पुलिस पदक हेतु 32 एवं विशिस सिवाओं के लिए 20 पुलिस अदिकारियों और कर्मचारियों के नामों की घुसना भर सरकार दोरा की गई थी नामित अदिकारियों में आजंगर रेंज के डि आई जी विजए भुसन को गुरुवार को लखनों में आयवजित पुलिस सब्ता के आउसर पर महमहीम राजपाल राम नाइक द्वारा विर्ता का पुलिस पदक प्रदान किया गया उल्यकनी है कि श्रीव भुसन को यह पदक वर्स 2006 में ततकालेन अपर पुलिस अधिक्षक एश्टियफ रहते लखनों के सीतापुर रोड पर हुई कोख्यात बदमास सचिन पहाडी और विकास कनोजिया के साथ हुई पुलिस मुढभेड में अदम साहस एवं बीर्ता के ल मिला है लखनों में हुए समारों के दवरान मुख मंतरी आदितनात डिप्टी सियम दनेशन सर्मा मंतरी महसिन रजा के साथ ही पुलिस महाने दिश्टक ओपी सिंग मौजूद रहे ब्रांडर फरनीचर की खज़दारी के लिए अब आपको महानगर जाने की जरूरत नहीं आपके शहर में ब्रांडर फरनीचर का एक्सोशी शोरूम, एबीसी फरनीचर, गोद्रिज फरनीचर, गोद्रिज अल्मीरा, जुवारी फरनीचर और करलान मैटर्स की सभी वराइटिव लब्द हमारा पता है एबीसी फरनीचर, निकट हाली चौरहा, होटल साक्षी, सिधारी, आजमगर्ड जनपत पुलिस के खेल पत्युकता से लोटते ही रोनाल्डो के बैसकेल की की चर्चा मानू हावा ही हो गई हो भी क्यों ना, आखिरकार बेहद ही सांदार प्रत्रसन कर जनपत पुलिस जो लोटी थी जी हाँ, एक नहीं, दो नहीं, तीन भी नहीं, चार-चार पदक लेकर लोटी जनपत पुलिस की टीम ने जिले का गौरोशी बढ़ा दिया वारान सीजोन की प्रत्योकता में महिला बाली बाल प्रत्योकता, बास्केट बाल प्रत्योकता, योगा प्रत्योकता वा हैंडबाल प्रत्योकता, इन चारू प्रत्योकताओं में पदक जीत कर लोटी इस टीम की चर्चा हर तरफ है प्रत्युक्ता में सांदार प्रदर्शन का लोटी जनपत पुलिस की टीम की पुलिस अधिचक ने जम कर पिध़त पाई है खिलाडियों के इस सांदार उपलब्दी को जनपत के लिए गौरों की बात बताते हुए पुलिस अधिचक अजैसाहनी ने कहा कि कचिन डूटी करने के बाद भी खेल में इस तरह का सांदार प्रदर संद निसंदे काबले तारीब है एक एक करके क्रिकेट के बैट्मिंटन के शारे मेडल ये लेते गए निश्चित रूप से सारे पुलिस टीमें आगी बधाई की पात रहा है जो इतनी कठें डूटी करने के पस्चाथ खेल में भी सरुत बरनंडर फरनीचर की खेल दारी के लिए अब आपको महानगर जाने की ज़्रूट नहीं आपके शहर में बरनंडर फरनीचर का एक्क्रोश सोरूम एबी सी फरनीचर गोदिस फरनीचर गोदिस अलमिडा जुआरी फरनीचर और करलान मैटर्स की सभी वराइटिव लब्द हमारा पता है ABC फरनीचर निकट हाली चोरहा होटल साक्षी सिधारी आजमगर रोम जल रहा था और नीरो बासुरी बजा रहा था भारत बंद के दोरान सगडी तहसील में हुई हिंसा के बाद यह कहावत आजमगर में चलता अर्थ हो रही है जिहां दो अपरेल को जिस दिन हजारों की भिड ने बसों में तोड़ फोड की आग लगाई पसराव किया उस समय जिले के सभी दलों के नेता मौन होकर तमाशा देख रहे थे किसी ने मौके पर जाकर उगर भिड को समझाने की कोशिस नहीं की लेकिन घटना के बाद सही सभी दलों के नेता एक दूसरे पर आरोप लगा कर राजियतिक रोटी सेक रहे हैं गुरवार को समझादी पार्टी और बहुजद समझादी पार्टी के संयुक्त प्रतदी मंडल ने पुलिस अधिक्षक अजय कुमार सहनी से मुलाकाद किया संतोसिंग टीपू ने स्पी से मुलाकाद कर कहा कि जिनके खिलाफ साक्ष हैं उन पर कारवाई हो निर्दोसों का उत्पिनन पुलिस न करे दो अपरेल को भारत बंद आरक्षन खत्म करने की अफवा को लेकर किया गया था जिसमें पुलिस में ब्यापक पैमाने पर हिंसा हुई स्पी से मुलाकाद के बाद सपा जिला अध्यक्ष ने भी यही बात कही कि भाजपा सरकार आरक्षन खत्म करना चाहती है इसी करन से आंदोलन उग्र हो गया उन्होंने आरूप लगाया कि सगड़ी में पुलिस के लाठी चार्ज के बाद इस्तिती विगड़ी पूरे देश अस्तर पर ये भारती जनता पार्ड़ी की नीतियों और जो भारती जनता पार्ड़ी खास करके OBC और SC के आरक्षन कोटे को खत्म करना चाहती है जो भारती जनता पार्टी पिछड़े और दरितों को ये देश की मुख्यधारा से अलग करना चाहती है इससे हुआ है स्वता का आकरोशित गुस्टा था जो शड़कों पर आया हम लोगों कहना है कि भारती जनता पार्टी अपने रवईये में पिछड़े और दरितों के साथ जुलमजाती नहीं हो ये जुलमजाती का परणाम रहा कि जो लोग स्वता आये मौरग दर्शन के बिना किसी पार्टी के बुलावे पर यह निस्यत तोर पर देश में खतरनाक दोर है अगर इसके बाद भी यह लोग नहीं मानेंगे तो निस्यत तोर पर इस देश में दूसरी तरीके प्रत्पिया होगी और फिर दाने दलों को भी आगे आना पड़ेगा आप पुलिस ने उत्पिड़न किया है पुलिस ने भी उत्पिड़न जवा जी एनपुर में इंस्पेक्टर की गलती के वज़े से वो भीनाक्रोसित हुई थी इंस्पेक्टर ने लोगों पर अनायास लाटी चार्ज किया बीनाक्रोसित हो गई लोग जहां जैसे पाई दजिए यह है मामला को मिला करके देश के पैमाने पर भारती जनता पार्टी द्वारा ओभी से और स्टी जाद स्टी के लोगों को खतम करने का उनकी कृषक करने का प्रियास कर रहे हैं जानता पार्टी से कर रहा है सबस bolफ के अब तक के रवई रहे हैं भारती जनता पार्टी के उचछ देश के पैमाने पर अवीशिय और ऐसी जातियों के किलाप रहे हैं कप्तान साहब घिताए जब सगड़ी में हिंसा हुई उस समय इस्थानी बसपानेता संतो सिंग टीपू मौके पर नहीं पहुँचे थे इस पर अपनी सफाई देते हुए उन्हों कहा कि वह पार्टी की मीटिंग में भाग लेने जिला मुख्या ले आये थे ऐसे में सवाल यह उड़ता है कि घटना की जनकारी मिलते ही उन्होंने मौके पर जाकर उगर भीड को समझाने की कोशिस क्यों नहीं की वह बिल्कुल सांथ है और हम लोग की तो उस दिन पार्टी की मीटिंग थी मैं आजमगड में मौजूद था पार्टी काराले पे बाद में फोन आया कि वहां इस तरह का जो है बावाल हो गया है बाद में हम लोग गए वहाँ पे फैर पुलिस वालों ने महत किया सब कंट्रोल कर दिया लेकि अभी मामला बिल्कुल सामान ने है अब कोई दिक्कत नहीं है आप लोग ने अधिकारियों से क्या का जिस तरी नहीं हम लोग अधिकारियों से निवेदन किया कि भाई जो उपद्रवी है जिन्हों ने इस तरह के जो है बवाल किये हैं जिन्हों तोड़ फोड़ किया है आप उनकी अफ्तारी करें उनको सजा दें बाकि निर्दोस्त ना उससे फसाये जाए जाए लेकिन जब आंजोला लेकर रफ्तार भठा तो वहाँ इसी दोड़ आप पताना ऐसा देखिए उस दिन सन्जो का ऐसा रहा कि हम लोग जो है पार्टी कि तरफ से बनोगे अपर जिला पर हम लोगी मिटिंग थी तो हम लोग आया थी मिटिंग में वह तो हम लोगों को बात मालूम चला कि वहां प राजनीत के इस खेल में सत्तारोड भारती जनता पार्टी भी पीछे नहीं रहना चाहती। अध्यक्ष फिम प्रकाश रहा का कहना है कि सगडी हिंसा सुनु यूचित साजिस थी। उन्हों कहा कि सगडी और चांदपटी में प्रतरसन के दोरान बड़ी संख्या में मुसलिम समाज के लोगों ने भाग लिया जिससे हिंसा भड़की। उन्होंने यह भी आरूप लगाय तो सपा में भी कुछ पढ़े लिखे हैं, बसपा में भी कुछ पढ़े लिखे हैं, जो डेलिगेसन यसपी के पास गया, वो भी कुछ पढ़ा लिखा जरूर होगा। कहीं आरच्छन सब्द का कहीं कोई जिकर ही नहीं है, पूरे प्रकण में आप सभी विद्वान लोगों से कहना चाहता हूं कि आरच्छन सब्द पर कहीं कोई सुप्रिम कोट में चर्चा ही नहीं हुई है, और सरकार अस्तर पर भी आरच्छन के बारे में एक सब्द भी नहीं चात पट्टी एक सेंस्टी बाजार है वहाँ बड़ी संख्या में माइनार्टी के लोग सड़क पर उतरे थी उनका मकसद आप असपस जाने कि माइनार्टी का एक विव्यक्ति यह C80 अच्ट से गवर्ण नहीं होता है उनके उपर एक विव्यक्ति पर लागू नहीं होता फिर इतना ज्यादा आंदोलन में बढ़ चट के हिस्सा लेने का कारण क्या हो सकता है इसकी तो पूरी जाच होनी चाहिए न अगर कोई कि माइनार्टी के इसे लोग जी उतों वीडियो आया है और ग्रिपतारी हो रही है और जो भी आप को भी जो समाचार मिले होंगे कि जीयनपूर में जो घटना है उसमें बड़ी संख्या मिलोगा चांदपट्टी में वहां का एक महाप्रधान है माइनार्टी का है वो पूरा मोदी जी को योगी जी को अब सब्दों का बड़े बड़े अब सब्द इस्तिमाल किया है उसकी लिखित तारीर रावनापार थाने में दे दी गई है विडियो भी है और मने लिखित लोगों ने दिया है कि यह गाली देते हुए आगे-आगे निथित कर रहे थे माइनार्टी के हैं मेरे सुझ से सपा के ही होंगे यह नहीं बस्पा तो बहुत नहीं कर रही है यह दली तु तु प्रिरंग का नया प्रेम सपा को जगा है लेकिन जब से सपा और बस्पा का गटबंधन हुआ है अपने ओटों को मजबूत करने के लिए सपा के लोग असपस चार लगा रहा हूं कि रात में भारत रधन डाक्टर भीमना अंबेटकर की मूर्ती से छेंड चार करते हैं और सुबह होते ही जब तक गाहँवालों को दलित को पता चले पुलिस प्रसासों को पता चले उसके पहले ही वो दरी बिचा करके वहाँ धरने पर बैट जा रहा है ये मेरा असपस्ट मत है और जन चर्चा भी है कि वो जनता को पॉबलिक को कोई समाचार मिले मूर्ती भंजन का इसके पहले ही सपा के लोग दरी बिचा के बैड़ जा रहा है ये और अपने वोटों को मजबूत करने के लिए क्योंकि सपा के साथ बस्पा का मद्दाता जाना नहीं चाहता है बस्पा का एक भी मद्दाता आंतरी गूर्प से जब आप बात करेंगे तो वो सपा के साथ नहीं जाने को तयार है और इस से सपा के लोग परिशान है कि अगर ये कहीं मद्दाता विद्रोह की इस्थिति में आएगा और मेरे समझ से बस्पा की नेता सूसरी मायवती जी भी इस बात को लेके चिंतित आए कि मेरा मद्दाता सपा के साथ जाएगा कि नहीं जाएगा ये पहली बार ये सोचने का भीशा हो सकता है सगडी में होई हिंसा पर S.P. का कहना है कि पुलिस बिना किसी दबाब के सबूत और साख्ष के आधार पर करवाई कर रही है उन्हें कहा कि निर्दोसों का उत्पिड़न नहीं किया जाएगा लेकिन दोस्यों को किसी भी हाल में बखसा नहीं जाएगा हम लोग भी उनकी दबाद से इतिमान रखते हैं कि किसी का भी कोई केरियर पर प्रभाव ना पड़े नहीं मानुसार कारवाई हम लोग सुनिश्चित कर रहे हैं और जो भी बच्चे हैं पढ़ने वाले हैं उनके साथ उसी प्रकार का बरता हम लोग खरेंगे कि वो उनका भभी उम्री किसी परकार की कोई समस्या ना हो और इसके लावग समस्या नहीं है समयतर में जो भड़काने वाले हैं जो मुख्यारो की लोग हैं उनकी वीडियो फोटो एच इनित हैं उनके खिलाब पुलिस जरूर कारवाई करेगी उनने नहीं छोड़ेगी अभी तक इतने लोग इरफ्तार हो चुके हैं अच्छिस लोगों की अरेश्टिक संभवत्य अभी तक हो चुकी है और आगे भी कारवाई चल रही है कुछ लोग स्रेंडर अप्लिकेशन भी डाले हुए है नेयाले के समझ प्रस्तूत किया जा रहा है बाकि नेयाले का जो होगा उसका अनपालन पूलिस सुनिश्चित कराएगी सर्थ कारों के अभी प्रात करने हैं अपरस्तूत करते हैं उसमें बहुत सारे लोग नामजद है और जो भी लोग प्रा चल रहे हैं उनके खिलाब फरारी में और भी प्रक्रिया होती है कुड़की की होती है प्यासी प्राइब प्रक्रिया अपने शमयवदी और नियम के हिसाब से कर रही है किसी के आरूप प्रत्यारोप के आधार पर पुलिस कारवाई नहीं करती है हमारे सामने जो सबूत और साच उसके आधार पर उकारवाई शुच चार रहे है आपके शहर में ब्राइब फरनीचर का एक्सोशी शोरों एबीसी फरनीचर गोद्रिस फरनीचर गोद्रिस अल्मीरा जुआरी फरनीचर और करलान मैटर्स की सभी बरैटी उपलब्द हमारा पता है एबीसी फरनीचर निकट हाइली चोड़ा होटल साक्षी सिधारी जनपत के युवानेता अनुराग सिंग के केंद्री उपभोकता सहकारी भंडार समिती का सभापती निर्वाचित होने पर भारती जनता पार्टी के नेताओं और कारकरताओं में जस्न का महावल है गुरुवार को जिला मुख्याले पर एक साधे समारों में भाचपा जिला ध्यक्ष प्रेम प्रकास रायव अन्निपदादी कारियों ने अनुराग सिंग का फूल मालाओं से स्वागत किया सभी ने इस जीत पर एक दूसरे को बढ़ाई दी और इस संस्था को आगे बढ़ाने का निड़े लिया सभापती निर्वाजित होने पर युवा निता अनुराग सिंग ने सभी का आभार भी चताया मीडिया से कहा कि भाजपा सरकार ने जनता अनुरी के ढ़ंग से चुनाओ करा कर एक स्वस्त परंपरा की शुरुआत की है इस संस्था का लाब जनता तक हम चरूर पहुंचाएंगे जैसे पुराने समयव में देखा गया है पुरानी पार्टियों ने इस संस्था को एक दम खतम कर दिया था लेकिन हमारी भाजपा सरकार का इस पर धान ध्यान केंदरित किया है और इसमें हम फिर से इसको जिवित करने का काम करेंगे और जो भरस्टा चारी इस सबों में लिप थी और पार्टियां जिस प्रकार से चुनाव कराया था हमारी पार्टियों ने हर दल के लोगों को मौका दिया स्रिसिंग ने बताया कि पूरू के कई वरसों में साकारी भंडारों पर कई वस्तुमें मिला करती थी लेकिन बीच में ततकालिं सरकारों ने इसे खत्मसा कर दिया था अब हम प्रतेश अस्तर पर रड़नीती बना कर इसे आगे ले जाएंगे देखेंगे कि और इसमें नया किया जा सकता है उसके बाद ही हम कुछ बोल पाएंगे इस वसर पर भारती जनता पार्टी के जिला ध्यक्च प्रेम प्रकास राय ने कहा कि पूरूब में सरकारें तो इन पदों पर किसी का भी मनुनयम कर देती थी। लेकिन भाजपा सरकार जनतांत्रिक ढंग से चुनाव करा रही है। यह अच्छी बात है। पूरू की जो भी सरकारे रही, चाय वो सपा की सरकार रही, बसपा की सरकार रही, किसी ने भी जनतांत्रिक पदती से कुआपरेटिव का चुनाव करने का मन नहीं बना सका, हिम्मत नहीं जुठा सकी। वो लखनाव से मनोनयन कर देते थे और जिसको वो इन तीनों पदों पर अध्यक्ष हो जाया करता था भारती जंता पार्टी उत्तर प्रदेश सरकार में आने के बाद उसने निड़ा किया कि नई कौापरेटिव सेक्टर के चुनाव भी जंतांतरिक पद्धती से जिनका हक है उनके माध्यम से कराये जाए पूरे प्रदेश के अंदर भारती जंता पार्टी ने सदस्ता कराई इन सेक्टर में साकारी संग में और अब चुनाव की पूरी प्रक्रिया में हमने एक पद पर भी मनोन नहीं नहीं ब्राण्ड़ फरनीचर के ख़यदारी के लिए आपको महा नगर जाने की जरूरत नहीं आपके शहर में ब्राण्ड़ फरनीचर का एक्सोसिय शोरूम एबीसी फरनीचर, गोद्रिस फरनीचर, गोद्रिस अलमीडा, जुआरी फरनीचर और करलान मैटर्स की सभी बरैटी पुलब्द हमारा पता है एबीसी फरनीचर, निकट हाली चोरहा, होटल साक्षी, सिधारी, आजमगर गुर्वार को महराजा निसाद राज की जयनती जनपद में समारुफ परोपनाई गई जिला मुख्याले पर एक कारकरम डाक्टर अमबिटकर पार्क में तो दूसरा कारकरम और एक साई स्टेंड पर आई जित हुआ समारुफ के दोरान निसाद समाज के लोगों ने निसाद राज की धूल खा रही प्रत्मा को जनपद में ससमान इस्थापित के जानी की जहां मांग की तो हैं समाज के लोगों को आपसे एकतावस सिच्छा के प्रति बिसे सुरूप से जावू किया ब्रांडर फरनीचर की खईदारी के लिए आप आपको महा नगर जाने की जरूप नहीं प्रधान मंत्री की महत्वा कांची उज्वला योजना को अब और भी जादा सरण सहजव सुलब बना दिया गया है योजना को उज्वला योजना प्लस के नाम से नैसीरे से लांच किया गया है भारत गैस के बितरक केटी गैस सर्विस ने योजना के बाबत बिस्तरत जानकारी दी है केटी गैस सर्विस के प्रोप्राइटर देवेंद्र पांडे ने बताया कि पारिवर्थित योजना पहले से सरलीकृत महज इस उद्देश के साथ की गई है कि जादा से जादा पात्रों को योजना से लावहन वित किया जा सके मैनेजर अमरित राल ने बताया कि आनलाइन जारी जाती प्रमाण पत्रोव आधार कार्ड बैंक पास्बुक की छाया प्रती साथ ले आने पर उबहुक्ता को मुक्त कनेक्शन ततकाल प्रदान कर दिया जाएगा जाती प्रमाण पत्र के आधार पर आनलाइन जात्प्रोव आधार पत्र रहेगा और परिवार का आधार कार्ड बैंक का पास्बुक और एक फोटो के साथ आएंगे कस्टमर अब उनको कनेक्शन देंगे ये connection पहले से बहुत आसान हो गया है अब ये प्रदान मंतरी जी की जो योजना थी connection बाटने की इस योजना के अंतरगत वो लगता है पूरी हो जाएगी अब ये सी और ये स्टी जनता से अपील कर रहे हैं कि वो आएं केटी गैस पे अपना डाकुमेंट लेके और connection आसानी से प्राप्त करें अगर कोई दिक्कत परसानी होती है तो तुरण डिस्टिबूटर से संबर करें ब्रण्डेज़ फरनिचर की खेशारी के लिए अब आपको महानगर जाने की ज़रूट नहीं आपके शहर में ब्रण्डेज़ फरनिचर का क्रालाइन मैटर्स की सभी वेराट्यीप लब्द हमारा पता है एबी सी फरनीचर निकट हाली चो रहा होटल साक्षी सिधारी आजमगर्ड धोवी घाट से अवैद कबजा हटायानी की मांग को लेकर घाउं के धोवी समारज के लोगों ने गुरुवार को जिलादिकारी को अपना ग्यापन सोपा मामला सगडी तहसिल के थाना महराजगन छेत्र इस्थित गाउं अवसानपूर का है जहांके धोवी घाट पर तबगगों के कबजे के चलते धोवी समाज के लोगों का ब्योसाय अवसान पर है ग्रामलो ने जिलादिकारी को ग्यापन सोप धोवी घाट से अवयत कबजा ततकाल हटवाय जाने की गोहार लगाई है ब्रानडर फूर्नीचर की ख़िदारी के लिए आप आपको महा नगरश जाने की ज़रूरत नहीं विकाजवोन में तैनात प्रादेशिक सेवा संगठन पीडियेस के करमचारियों अपसरों ने गुरुगार को कारे बहिसकार के साथ विकाजवोन के बाहर विरोध परद्रशन भी किया संगठन के आवान पर शुरू किये गए आंदोलन में डिडियो विजय कुमार यादव डियार डिये के अशोक कुमार सिर्वास्तव सहित कई करमचारी वबसर शामिल हुए सनक्षक डीडी शुकला ने बताया कि एक उच्चादी कारी द्वारा विडियो ठेकमा के साथ हुए दुरुवयोहार पर ही हम उन लोग आंदोलित हैं हम चाहते हैं कि इसमें उचित कारवाई जल से जल की जाए ब्रांड़ेट फरनीचर की खज़दारी के लिए आपको महा नगर्ज जाने की जरुद नहीं आपके शहर में ब्रांड़ेट फरनीचर का एक्सोशिव शोरूम एबीसी फरनीचर गोदिश फरनीचर गोदिश जल्मीरा जुवारी फरनीचर और करलान मैटर्स की सभी वरैटिव लब्द हमारा पता है एबीसी फरनीचर निकट हाली चौरहा होटल साक्षी सिधारी आजमगर्ड साकेट पब्लिक स्कूल गढ़वा बनकट आजमगर्ड अफिलेट तो सीबिसी अधिशन ओपन फॉर नीव सेशन क्लास में 3 तो क्लास 9 अधिशन तो इंट्रेंस इक्जांब वी पर्वार र्शनकेटा संसर्टी फ्रॉर्ष prag इंट्री च्मृविटे लाफ लाफ ऊ्ट्विट ने स można एक्टिट्रूं प्रॉर्सлиз रवर् अल के स्ब्ल스कि ओंपत्य पर्म्पाब मृ bababon मेर्ण आहर्ट परती पहुंपिक है करा अधिक टर बाट कि अधिक इस प्रक्राट असमिन आजर इस प्रोल्प्ट इस प्यूंप जसुंटे सिर अजड इस स्थ ने इस फिर्प्राइब कि अधिक तुट्रब बारें इस विर्म घष फिर्ड थान अान्र बैना इस बार बारन of moral, social and religious values. Our team, we select creative and skilled teachers who impart qualitative learning. Saket Public School, Garhwar Bankat, Aasamgarh. Knowledge is power. We give power to your child. We are Paradise International School, Aasamgarh. We provide 360 degree smart classes, digital library, indoor and outdoor games for physical and intellectual growth of students. Special training in the field of athletics. Admissions open for playgroup to class there. Paradise International School, Kinndri Vigdialay Road, Hirapati, Aasamgarh. Awara finish. The आराद्वया ज्वेलर्स, अगर सेनधी कालेच के समीप, Katsara Saray, Aasamgarh. सादी के गहने, पार्टी के गहने, डायमंड के गहने, सोने चांदी के गहने. सब कुछ एक ही तुकान पर. आराध्या ज्वेलर्स अग्रिसेन डिग्री कालेज के समीब कट्रा सराय आजमगर्द 100% हॉलमार्क ज्वेलरी अर्भी डिजाइन के टाइमेंड सेट चांदी के बरतन तो रतनों का भंडार्वी राज़कोट बामबे और दिल्ली के आबूशन भी चाहिए तो चले आईए आराध्या ज्वेलर्स कट्रा सराय आजमगर्द 95-13-15-39 संबीम स्कूल आजमगर्द विच एम्स पूर वेस्ट और एक्सलेंग रिजिस्ट्रिशन ओपन अधिशन पूम्स आजमगर्द संबीम स्कूल आजमगर्द आजमगर्द का कहला गुरुफ हाउसिंग प्रोजेक्ट महानगरों की स्कूल पर बन रहे रुपाली पर्ल हाउसिंग अपार्टमेंट का मांचित आजमगर्द विकास प्राजिक्रण से सुपित है शाहर के में रोड नरोली पर बन रहे गुरुफ हाउसिंग प्रोजेक्ट में कामर्शियल दुकाने टू बीएचके और ठी बीएचके के फ्लैट की बुकिंग हो चुकी है ओपेन अपार्टमेंट में मिलेगा आपको क्लग एर कंडिस्टमेंजीम फ्री हाई स्पीड लिप्ट की सुधा सभी फ्लोर पर सीची टीवी सेक्योर्टी सिस्टम चोबिस गंटे सेक्योर्टी गाड पार्टी वा फंक्शन के लिए कवर्ड बैंक ठाल बेहदरीन लोकेशन जेवंट पार्टी की सुधा आसानमा की सिस्टों पर बैंक लोन की सुधावी उपलब करिये अपना सपना साकार शहर में बताईए अपना अश्याना फेस्टिवल आफर के साथ बुकिंग के लिए संपर्थ करें रूपाली डेवलपर्स प्राइबे लिंटेड काली जवराति राहा रैधोपूर आजमगड रमा मल्टी एस्पेस्यलिटी हॉस्पिटल एंड ट्रामा सेंटर नरौली आजमगड जिले के पहले मल्टी इस्पेशालिटी एवम ट्रामा सेंटर वे जनर्नल और लेप्रो इसकुपिक सर्जन डौक्टर अमिर सेंग, इस्तरी एवम पुसुती रोग विशासगे डौक्र कुस्पु सेंग, बाल रोग विशासगे डौक्टर सुलीम, निरो सर्जन लिकुल अपेंडिक्स की सफ़ल आपरेशन की अस्त्याज मिक्सु विधा वेल एक्क्यूब डियक्नोस्टिक लैब, एक्सरेइ, ECG, ब्लॉड और यूरिन टेस्ट पेसलिटी अम्बूलेंस और इमर्जनसी सर्विस अविलेबल 24 आर्स रमा मल्टी इस्पेशलिटी वहस्पिटल और ट्रावा सेंटर नरौली आर्समगर्द शरीर की जाज के लिए अब आपको महानगर जाने की जिरुत नहीं, महानगों जैसे सुधा, अब आपके शहर आर्समगर में बलग MRI of brain, spine, body and joint, CT scan, multi-slide, whole body CT scan, high resolution ultrasound, Doppler study, digital x-ray, cardiac test, SUNY ECO, digital CMT, digital ECG, alter monitoring, mammography, OPG, BFT and pathology. Ambulance facility also available only at Prasap Diagnostic Center, Sibiline, Aarzamgad. Emergency Siva 24-Ghante, Doppler